Hello guys, welcome to Mech learning point. इस वीडियो में हम एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं Thermodynamics, क्योंकि Thermodynamics की रिक्वेस्ट बहुत दिनों से आ रही थी गाइस, इसलिए सोचा कि Thermodynamics पहले स्टार्ट करते हैं, इसके बाद हम प्रोडक्शन स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से फिफ्टीन तक। So let's see question number one. Question number one में पूछा गया है guys, which of the following variables control the physical properties of a perfect gas. इसमें पूछा गया है कि परफेक्ट गैस की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो कौन-कौन से वेरिएबल्स के द्वारा कंट्रोल की जाती हैं। इसमें ऑप्शन ए में दिया गया है प्रेशर, बी में दिया गया है टेम्परेचर, सी में दिया गया है वॉल्यूम और डी में दिया गया है ऑल ऑफ द एबव और ई में दिया गया है एटॉमिक मास। ठीक है गाइस, तो इनमें से कौन-कौन से वेरिएबल्स पर फिजिकल प्रॉपर्टीज़ डिपेंड करती हैं परफेक्ट गैस की। ठीक है, तो परफेक्ट गैस क्या होती है वो देख लेंगे और आइडियल गैस क्या होती है वो देखेंगे गाइस। ठीक है, आइडियल गैस क्या होती है? Ideal gas is the gas that obeys ideal gas law. Ideal gas law का हमारा क्या होता है, P V equal to R T. तो आइडियल गैस जो होती है आइडियल गैस लॉ को एट ऑल प्रेशर और टेम्परेचर पर क्या करती है, ओबे करती है, इस गैस लॉ का पालन करती है। ठीक है, specific heat of an ideal gas are function of temperature alone. जो स्पेसिफिक हीट होती है आइडियल गैस की वो क्या, किसका फंक्शन होती है, केवल टेम्परेचर का फंक्शन होती है। क्योंकि स्पेसिफिक हीट को हम किस तरीके से डिफाइन करते हैं, specific heat is defined as the amount of heat required to raise one degree Celsius temperature of one kilogram substance. ठीक है, तो एक किलोग्राम सब्सटेंस के टेम्परेचर को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में जो हीट हमें रिक्वायरमेंट होती है उस हीट को हम क्या कहते हैं, स्पेसिफिक हीट। तो इसमें क्या होता है, टेम्परेचर को अपन इंक्रीज कर रहे हैं, मतलब टेम्परेचर पर ही स्पेसिफिक हीट क्या कर रही है, डिपेंड कर रही है। तो इसलिए specific heat of ideal gas are function of temperature alone, temperature का ही फंक्शन होती है। देयर इज नो परमानेंट और परफेक्ट गैस, ऐसी कोई परमानेंट और परफेक्ट गैस नहीं होती है। At atmospheric conditions only these gases exist in the gaseous state. तो जो परफेक्ट गैसेज होती हैं वो एटमॉस्फेरिक कंडीशन पर ही गैसियस स्टेट में एग्जिस्ट करती हैं, क्योंकि इन्हें ऑर्डिनरी कंडीशन में लिक्विफिकेशन या सॉलिडिफिकेशन करना क्या होता है, डिफिकल्ट होता है, क्योंकि they are subjected to liquefaction और solidification as the temperature and pressure are sufficiently lowered. अगर टेम्परेचर को अपन पर्याप्त मात्रा में कम कर दें, लोअर कर दें तो टेम्परेचर और प्रेशर को, तो उनको अपन क्या कर सकते हैं, लिक्विफाई कर सकते हैं और सॉलिडिफाई कर सकते हैं। ठीक है guys, perfect gas is one in which intermolecular forces are not consider. Perfect gas वो गैसेज होती हैं जिसमें इंटरमोलिकुलर फोर्सेस को कंसीडर नहीं किया जाता, क्योंकि इनके मॉलिक्यूल्स के बीच में जो मॉलिक्यूलर फोर्स होता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, वो बहुत कम होता है, इसलिए इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस को कंसीडर नहीं किया जाता है। तो most of the gases behave as a perfect gases at low pressure and very high temperature. जो ज़्यादातर गैसेज होती हैं वो परफेक्ट गैस की तरह बिहेव करती हैं, कहाँ, लो प्रेशर और वेरी हाई टेम्परेचर पर। ठीक है गाइस, तो perfect gas obeys ideal gas law and it has constant specific heat. Perfect gas किसको ओबे करती हैं, किसका पालन करती हैं, आइडियल गैस लॉ का पालन करती हैं। तो, तो इनकी जो स्पेसिफिक हीट होती है वो क्या होती है, कांस्टेंट होती है। जैसे C P and C V has the constant value. अगर एग्जांपल के लिए अगर अपन देखते हैं परफेक्ट गैस की तरह एयर अगर बिहेव कर रही है तो इसके लिए जो सी पी की वैल्यू है specific heat at constant pressure क्या होगी, 1.005 किलो जूल पर केजी केल्विन। और सी वी कांस्टेंट वॉल्यूम पर स्पेसिफिक हीट कितनी होगी, 0.718 किलो जूल पर केजी केल्विन, ठीक है, एट ऑल टेम्परेचर। तो ये हमारी इसकी वैल्यू रहती है। अगर एयर को परफेक्ट गैस के रूप में अपन उसको ले रहे हैं तो सीपी और सीवी की वैल्यू, ठीक है। तो लॉज ऑफ परफेक्ट गैसेस कौन कौन से होते हैं? The physical properties of a perfect gas are controlled by following three variable. तीन वेरिएबल के द्वारा फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को कंट्रोल किया जाता है। कौन कौन से वेरिएबल्स हैं? एक है pressure exerted by the gas, gas के द्वारा जो प्रेशर लग रहा है वो। सेकंड है volume occupied by the gas, gas के द्वारा कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया जा रहा है वो भी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को इफेक्ट करता है। और टेम्परेचर ऑफ गैसेस, और गैसेस का जो टेम्परेचर है उनके द्वारा भी हम फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को कंट्रोल करते हैं, ठीक है गाइस। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, pressure, volume and temperature. The behaviour of perfect gas undergoing any change in the above mentioned variable is governed by the following laws which have been established from experimental results. तो जो बिहेवियर है परफेक्ट गैस का, अगर उसमें कोई भी चेंज हो रहा है, किसमें, प्रेशर में या वॉल्यूम में या टेम्परेचर में कुछ भी चेंज आ रहा है, तो इन वेरिएबल्स को अपन किसके द्वारा गवर्न किया जाता है, तीन लॉज के द्वारा गवर्न किया जाता है। वो कौन कौन से हमारे, Boyle's law, Charles law and Gay Lussac law, ठीक है। तो ये तीनों लॉज हम एक एक से देखेंगे गाइस। फर्स्ट है हमारा बॉयल्स लॉ। बॉयल्स लॉ क्या कहता है, the volume of a given mass of a gas varies inversely as its absolute pressure provided the moles and the temperature remains constant. तो इसमें क्या हो रहा है, जो वॉल्यूम है गिवन मास का, वॉल्यूम क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है inversely proportional to the absolute pressure. मतलब ये वॉल्यूम भी है तो भी क्या होगा, directly inversely proportional to P। तो ये इस तरीके से बॉयल्स लॉ हमारा रहता है, volume is inversely proportional to pressure, ठीक है। और सेकंड है हमारा चार्ल्स लॉ। चार्ल्स लॉ क्या कहता है, the volume of a given mass of gas varies directly as its absolute temperature provided the moles and the pressure is kept constant. तो वॉल्यूम ऑफ गिवन मास वो क्या कर रहा है, डायरेक्टली वेरी कर रहा है एज इट्स एब्सोल्यूट टेम्परेचर। मतलब वॉल्यूम हमारा क्या हो जाएगा, ये वॉल्यूम है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, टेम्परेचर। अगर इसके मोल्स और प्रेशर को क्या किया जाए, कांस्टेंट रखा जाए, तो वो हमारा क्या होगा, volume is directly proportional to temperature according to the Charles law. ठीक है, और थर्ड लॉ है हमारा गे-लुसाक लॉ। तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, the pressure of a given mass of a gas varies directly as its absolute temperature. Pressure हमारा डायरेक्टली किसके रेस्पेक्ट में वेरी कर रहा है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में। Provided the moles and the volume is kept constant. अगर मोल्स और वॉल्यूम को क्या किया जाए, कांस्टेंट रखा जाए, तो यहाँ पे क्या हो रहा है गाइस, जो प्रेशर है हमारा, pressure is directly proportional to absolute temperature. अगर यहाँ पे क्या किया जाए, वॉल्यूम को कांस्टेंट रखा जाए, ठीक है, और जो मोल्स हैं, नंबर ऑफ मोल्स, उनको भी क्या किया जाए, एन जो रहता है हमारा नंबर ऑफ मोल्स, उनको क्या किया जाए, कांस्टेंट रखा जाए। ठीक है गाइस, तो ये हमारे तीनों लॉज हैं, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा प्रेशर, टेम्परेचर एंड वॉल्यूम, मतलब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है guys, which of the following laws is applicable for the behaviour of a perfect gas. Perfect gas के बिहेवियर के लिए इनमें से कौन-कौन से लॉज एप्लीकेबल होते हैं। ऑप्शन ए में दिया गया है बॉयल्स लॉ, बी में दिया गया है चार्ल्स लॉ, सी में दिया गया है गे लुसाक लॉ एंड डी में दिया गया है ऑल ऑफ द एबव और ई में दिया गया है जूल्स लॉ। ठीक है, तो ये हम पहले देख चुके हैं गाइज इससे पहले वाले क्वेश्चन में। The baby the behaviour of a perfect gas undergoing any change in the above mentioned variable, जो वेरिएबल्स हैं वो क्या है, प्रेशर, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर हैं। तो above mentioned variable is governed by the following laws which have been established from the experimental result. जो क्या है, एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट के द्वारा एस्टेब्लिश किए गए हैं। ये कौन-कौन से हैं, बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ और गे लुसाक लॉ। ठीक है गाइस, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा सेकंड वाले क्वेश्चन का, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें पूछा गया है the unit of temperature in SI units is. Temperature की यूनिट के बारे में पूछा गया है कि एसआई यूनिट कौन सी होगी टेम्परेचर की इनमें से। ऑप्शन ए में दिया गया है सेंटीग्रेड, बी में सेल्सियस, सी में फ़ारेनहाइट और डी में दिया गया है केल्विन और ई में दिया गया है रैंकाइन। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले देखेंगे टेम्परेचर क्या होता है। Temperature it is a It is an intensive thermodynamic property. Temperature हमारी क्या होती है, एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। दो प्रकार की प्रॉपर्टी होती है हमारी, एक होती है इंटेंसिव प्रॉपर्टी और दूसरी होती है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। इंटेंसिव प्रॉपर्टी वो होती हैं जो मास पर डिपेंड नहीं करती हैं और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज वो होती हैं जो मास पर डिपेंड करती हैं। ठीक है गाइस, तो टेम्परेचर हमारी क्या है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। तो which determine the degree of hotness और the level of heat intensity of a body. तो टेम्परेचर के द्वारा हम क्या डिटरमाइन करते हैं, डिग्री ऑफ हॉटनेस और या level of heat intensity of a body. Body की जो हीट इंटेंसिटी वो कितनी है या उसकी जो हॉटनेस है वो कितनी है, उसको डिटरमाइन किया जाता है। A body is said to be at high temperature और hot if it shows high level of heat intensity in it. अगर कोई बॉडी है उसको हॉट बॉडी कब कहा जाएगा या हाई टेम्परेचर पर कब कहा जाएगा, जब ये जो बॉडी है वो क्या करे, high level of heat intensity को शो करती है। ठीक है, अगर इसी प्रकार हम कोल्ड बॉडी की बात करें, a body is said to be at low temperature और cold body if it shows a level of heat intensity is low. अगर जो हीट इंटेंसिटी का लेवल है अगर कम है, लो है, तो वो हमारी क्या कहलाएगी, कोल्ड बॉडी कहलाएगी, या टेम्परेचर है वो क्या कहा जाएगा, लो टेम्परेचर कहा जाएगा। ठीक है गाइस, तो ये हमारी टेम्परेचर की डेफिनेशन होती है। टेम्परेचर क्या करता है हमारा, डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस को डिटरमाइन करता है। ठीक है, the temperature of a body is measured with the help of an instrument known as thermometer. जो टेम्परेचर है किसी बॉडी का वो हम किसके द्वारा मेजर करते हैं, थर्मामीटर के द्वारा। ठीक है, which is in the form of a glass tube containing mercury in its stem. जो एक ग्लास ट्यूब के फॉर्म में रहता है जिसमें क्या भरा रहता है, मरकरी भरा रहता है। ठीक है, following are the two commonly used scale for measuring the temperature of a body. अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर मेजर करना है तो उसके लिए जो स्केल्स होती हैं वो हमारी दो प्रकार की होती हैं, एक होती है सेल्सियस और सेंटीग्रेड स्केल और दूसरी है फ़ारेनहाइट स्केल। ठीक है, तो सेल्सियस और सेंटीग्रेड स्केल क्या होती होती है, this scale was first used by Celsius in 1742। जो सेल्सियस और सेंटीग्रेड स्केल होती है वो 1742 में सबसे पहले यूज की गई थी, किसके द्वारा, सेल्सियस के द्वारा, इसलिए इसका नाम सेल्सियस और सेंटीग्रेड स्केल रखा गया है। This scale is mostly used by engineers and scientist. इसको हम जो इंजीनियर्स है और साइंटिस्ट हैं वो ज़्यादातर यूज करते हैं इस स्केल को। The freezing point of water on this scale is marked at zero. जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वाटर का सेंटीग्रेड स्केल में वो कितना होता है, जीरो होता है, और जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो कितना होता है वाटर का, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। The space between these two points has hundred equal divisions. और इन दोनों के बीच में जो डिवीजन्स होते हैं, अगर ये इस तरीके से बात करें, ये हमारा स्केल है, यहाँ पे ये फ्रीजिंग पॉइंट हो गया और ये बॉइलिंग पॉइंट हो गया हंड्रेड। ठीक है, तो इन दोनों के बीच में जो डिवीजन्स होंगे वो कितने होंगे, हंड्रेड डिवीजन्स होंगे। ठीक है गाइस, तो 100 इक्वल डिवीजन्स रहेंगे इसके अंदर। And each division represents 1 degree Celsius, और जो एवरी डिवीजन किसको रिप्रेजेंट करेगा, एक डिग्री सेल्सियस को, ठीक है। इस फ़ारेनहाइट स्केल क्या होती है, this scale was first used in 1665। इस स्केल को सबसे पहले कब यूज किया गया था, 1665 में यूज किया गया था। In this scale the freezing point of water is marked as 32। जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है फ़ारेनहाइट में वो कितना होता है, 32, और बॉइलिंग पॉइंट होता है वो कितना होता है, 212, 212, ठीक है। The space between the these two points has 180 equal divisions. इन दोनों के बीच में 32 और 212 के बीच में कितने डिवीजन्स होते हैं, 180 इक्वल डिवीजन्स होते हैं। और each division represent 1 degree of Fahrenheit, एक डिग्री फ़ारेनहाइट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। अब जो यूनिट होती है टेम्परेचर की वो क्या होती है, ये तो स्केल हो गई, ये स्केल होती है जिसमें अपन टेम्परेचर को मेजर करते हैं। और जो बेस यूनिट है टेम्परेचर की एसआई सिस्टम में वो क्या होती है, हमारी केल्विन होती है, ठीक है गाइस। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 3 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, केल्विन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 4। क्वेश्चन नंबर 4 में पूछा गया है the unit of mass in SI units is. तो मास की यूनिट क्या होती है ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं गाइस। तो मास की यूनिट अपन सभी को पता है क्या होती है, किलोग्राम होती है एसआई में। इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि ये अपन बचपन से पढ़ते आ रहे हैं गाइस। इसकी यूनिट क्या है, किलोग्राम, ठीक है। अब देखते हैं next question, the unit of time in SI units. SI unit में जो टाइम की यूनिट है वो क्या होती है, सेकंड होती है, ठीक है। तो second is the fundamental unit of time. Time की जो फंडामेंटल यूनिट है वो क्या है, सेकंड है। The second was formally defined as one upon eighty six thousand four hundred of the mean solar day. Mean solar day का ये कितना टाइम्स रहता है, one upon eighty six thousand four hundred, ठीक है। या इसी को हम क्या कहते हैं, the average period of rotation of the earth on its axis relative to the sun. ये क्या होता है, एवरेज पीरियड होता है किसका, अर्थ का, अर्थ के रोटेशन का, किसके रेस्पेक्ट में, सन के रेस्पेक्ट हैं। सेकंड फंडामेंटल यूनिट होती है टाइम की। अब तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का ऑप्शन नंबर ए। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, इसमें पूछा गया है the unit of length in SI units. तो लेंथ की भी यूनिट अपन डिस्कस कर चुके हैं पहले भी, पहले वाले लेक्चर्स में। एक बार फिर से देखते हैं यूनिट ऑफ लेंथ क्या होती है हमारी। In metric system, metric system में अगर देखा जाए the SI unit of length is a metre, metre होती है, which is defined as the length of the path travelled by light in a vacuum within one upon, ये जो वैल्यू है इतने सेकंड में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं की जाती है, तो वो क्या कहलाती है, लेंथ की यूनिट कहलाती है, ठीक है। तो इसको हम कैसे मेजर करते हैं, मीटर में। ऐसा यूनिट की बात करें तो ये क्या होती है हमारी, मीटर होती है। तो इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है गाइस।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें पूछा गया है the unit of energy in SI units. SI unit में जो एनर्जी की यूनिट है वो क्या होती है गाइस, उसके बारे में पूछा गया है। तो सबसे पहले एनर्जी क्या होती है, the energy in simple terms can be defined as the capacity of doing work. जो कार्य करने की जो कैपेसिटी है, क्षमता है, उसी को हम क्या कहते हैं, एनर्जी कहते हैं सिंपल टर्म्स में। It can occurs in kinetic, potential, electrical, chemical, thermal and various other forms. जो एनर्जी होती है वो हमारी अलग अलग फॉर्म्स में हो सकती है, पोटेंशियल फॉर्म में हो सकती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो सकती है, केमिकल एनर्जी हो सकती है, थर्मल एनर्जी हो सकती है, काइनेटिक एनर्जी हो सकती है, या कई किसी दूसरे फॉर्म में भी हो सकती है। ठीक है, तो ये एनर्जी हमारी क्या है, अलग अलग फॉर्म्स में रहती है। इसकी जो यूनिट है एसआई यूनिट, वो क्या होती है हमारी, जूल होती है एनर्जी की। In fundamental terms one newton metre is equal to one joule. Fundamental terms में अगर देखा जाए तो वन न्यूटन मीटर किसके बराबर होता है, एक जूल के बराबर होता है। In terms of SI, in terms of SI base unit it can be represented as, तो जो एसआई बेस यूनिट के टर्म में इसको अपन किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वन जूल इक्वल टू कितना होता है, वन किलोग्राम इंटू में मीटर अपॉन सेकेंड का होल स्क्वायर या one kilogram metre square per second. ठीक है, तो इसकी जो बेस यूनिट है वो हमारी क्या है, जूल है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं next question, question number eight. Question number eight में पूछा गया guys, according to Charles law for a perfect gas. तो चार्ल्स लॉ के अकॉर्डिंग परफेक्ट गैस के लिए इनमें से कौन सा जो रिलेशन है वो करेक्ट होगा। ठीक है, तो सबसे पहले चार्ल्स लॉ, ये हम पहले भी देख चुके हैं गाइस, इससे पहले वाले क्वेश्चन में। Charles law state that when the pressure on a sample of a dry gas is held constant, the Kelvin temperature and volume will be in direct proportion. किसी ड्राई गैस के प्रेशर को अगर कांस्टेंट रखें तो उसमें जो टेम्परेचर रहेगा, टेम्परेचर हमारा किसमें मेजर किया जाता है, केल्विन में, तो केल्विन टेम्परेचर हमारा किसके प्रोपोर्शनल रहेगा, डायरेक्टली वॉल्यूम के, मतलब V is directly proportional to T, अगर प्रेशर हमारा क्या है, कांस्टेंट है। For comparing the same substance under two different sets of condition the law can be written as, अगर कंपेयर कर रहे हैं सेम सब्सटेंस को two different sets of conditions में, तो इसका जो इक्वेशन होगी वो किस तरीके से लिख सकते हैं अपन इसको, इस तरीके से T two upon T one equal to V two upon V one if P is kept constant. ठीक है गाइस, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, T two upon T one equal to V two upon V one if P is constant. तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा इसका।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9। इसमें पूछा गया है according to Gay Lussac law for a perfect gas the absolute pressure of given mass varies directly as. तो इसमें पूछा गया है कि जो गे लुसाक लॉ है उसके अकॉर्डिंग जो एब्सोल्यूट प्रेशर है किसी गिवन मास का वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है गाइस, तो देखते हैं, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं पहले वाले क्वेश्चन में। तो गे लुसाक लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, the pressure of a given mass varies directly as its absolute temperature. Directly किसके होता है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर के होता है। कैसे होता है ये, pressure is directly proportional to क्या होगा, एब्सोल्यूट टेम्परेचर। अगर वॉल्यूम को क्या रखा जाए, कांस्टेंट रखा जाए, और जो मोल्स हैं वो भी हमारे क्या रहें, कांस्टेंट रहे। ठीक है गाइस, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर 9 का, क्वेश्चन नंबर 9 का हो जाएगा option number, option number C, absolute temperature if volume is kept constant. ठीक है गाइस, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। इसमें पूछा गया है an ideal gas as compare to real gas at very high pressure occupies. तो आइडियल गैस किसके कंपैरिजन में, रियल गैस के कंपैरिजन में कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है अगर प्रेशर क्या हो, बहुत ज़्यादा हो तब। ठीक है, तो देखते हैं ideal gas molecules don't have any force of repulsion और अट्रैक्शन बिटवीन देम। जो आइडियल गैस के मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में कोई भी रिपल्सन या अट्रैक्शन फोर्स नहीं रहता है उनके मॉलिक्यूल्स के बीच में। But in case of real gases, लेकिन रियल गैसेज के केस में क्या होता है, there exist both repulsion and attractive forces. Real gases के केसेस में क्या होता है, जो रिपल्सन और अट्रैक्टिव फोर्स होते हैं वो एग्जिस्ट करता है। ठीक है, when there is high pressure there is less distance between any two neighbouring gas molecules. अगर प्रेशर क्या है, बहुत ज़्यादा है, तो जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच की जो डिस्टेंस रहेगी वो क्या रहेगी, बहुत कम रहेगी। As the gas molecules come nearer the force of repulsion between electron of both molecules and nucleus of both molecules increases. जैसे ही गैस के मॉलिक्यूल्स क्या आते हैं, पास में आने लगते हैं, तो जो फोर्स ऑफ रिपल्सन है और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है इलेक्ट्रॉन्स के बीच में या मॉलिक्यूल्स के बीच में, वो क्या करने लगता है, इंक्रीज करने लगता है, जिसके कारण क्या होता है, जो वॉल्यूम है वो कम हो जाता है। लेकिन आइडियल गैसेज में क्या होता है, जो रिपल्सन और अट्रैक्टिव फोर्स क्या होता है, एब्सेंट रहता है। इसी के कारण जो वॉल्यूम होगा, वॉल्यूम ऑक्यूपाई आइडियल गैस में क्या होगा, ज़्यादा होगा as compare to real gases. ठीक है गाइस, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोर वॉल्यूम। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, इसमें पूछा गया जनरल गैस इक्वेशन इज। तो जनरल गैस इक्वेशन क्या होती है गाइस, ये होती है हमारी P V equal to N R T. Book में जो ऑप्शन दिया गया P V equal to M R T दिया गया है, लेकिन आइडियल गैस इक्वेशन हमारी क्या होती है, P V equal to N R T रहती है। एन यहाँ पे क्या है, नंबर ऑफ मोल्स हैं ऑफ गैस, और आर क्या है, आइडियल गैस कांस्टेंट है। जब हम तीनों जो लॉज हैं, बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ और गे-लुसाक लॉ, इन तीनों को अपन कंबाइन करते हैं तो combine temperature, pressure, volume, number of molecules into one equation, एक इक्वेशन में कंबाइन हो जाते हैं तो क्या आती है हमारी equation, P V equal to N R T. ठीक है गाइस, तो ये हमारी आइडियल गैस इक्वेशन होती है। इसका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए है। अब देखते हैं next question, question number 12, gas laws are applicable to. जो गैस लॉज होते हैं वो किसके लिए एप्लीकेबल होते हैं वो पूछा गया है guys. Gases as well as vapour, gases और वेपर दोनों के लिए, या gases alone and not to the vapour, केवल गैसेज के लिए एप्लीकेबल होते हैं, या फिर गैसेज एंड स्टीम, गैस और स्टीम के लिए एप्लीकेबल होते हैं। ऑप्शन डी में दिया है gases and vapour under certain condition, इनके लिए एप्लीकेबल रहता है, या स्टीम और वेपर के लिए एप्लीकेबल रहता है। ठीक है गाइज, ये पूछा गया है। तो देखते हैं, वेपर देखेंगे अपन एक एक से। Wet saturated vapour, wet saturated vapour क्या होते हैं, carries liquid globules, liquid globules मतलब लिक्विड ड्रॉपलेट्स। जो वेट सैचुरेटेड वेपर होते हैं उनमें क्या होते हैं, लिक्विड ड्रॉपलेट्स होते हैं, लिक्विड ग्लोब्यूल्स रहते हैं। इन सस्पेंशन, किस सिस्टम में, सस्पेंशन के रूप में। A wet saturated vapour is a substance in the gaseous state. जो वेट सैचुरेटेड वेपर होता है वो किस में रहता है, गैसियस स्टेट में रहता है। Which does not follow the general gas law, जो जनरल गैस लॉ को फॉलो नहीं करता है। ठीक है, अगर ड्राई सैचुरेटेड वेपर की बात करें तो ड्राई सैचुरेटेड वेपर में क्या होता है, free from liquid provided in particles vaporised. ये क्या होता है, लिक्विड से फ्री रहता है, लिक्विड से फ्री रहता है। इसमें क्या होते हैं, पार्टिकल्स रहते हैं किस के रूप में, वेपोराइज्ड फॉर्म में। तो any decrease in vapour temperature और increase in vapour pressure condense the liquid particle in the vapour. क्या हो रहा है, वेपर का जो टेम्परेचर है वो डिक्रीज कर रहा है या जो वेपर का प्रेशर है वो इंक्रीज कर रहा है, तो ये क्या होगा, लिक्विड पार्टिकल्स का जो कंडेंसेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, hence it does not follow the general gas law, इसलिए ये क्या करता है, जनरल गैस लॉ को फॉलो नहीं करता है। ठीक है, और थर्ड है हमारा क्या, सुपर हीटेड वेपर। ठीक है, सुपर हीटेड वेपर में क्या होता है, in in super heated vapour the temperature is higher than the boiling point temperature corresponding to the pressure. जो प्रेशर है उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर रहता है वो बॉइलिंग पॉइंट से भी ज़्यादा रहता है। An increase in pressure और डिक्रीज इन द टेम्परेचर, अगर प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हैं या टेम्परेचर को डिक्रीज कर रहे हैं, will not condensate liquid particles in the vapour. तो वो जो लिक्विड पार्टिकल्स को क्या करेगा, कंडेंसेट नहीं करेगा, किसमें, वेपर में। Hence highly superheated vapour are gases that approximately follow general gas law. जो सुपरहीटेड वेपर रहता है वो कैसा होता है, गैस गैसियस फॉर्म में रहता है, इसलिए approximately follow the general gas law. मतलब यहाँ पे भी क्या आ गया हमारा, गैसेज आ गई, जो सुपरहीटेड वेपर है वो गैस की तरह बिहेव करता है, इसलिए ये जनरल गैस लॉ को क्या करता है, फॉलो करता है सुपरहीटेड वेपर। लेकिन जो ड्राई सैचुरेटेड वेपर रहता है और वेट सैचुरेटेड वेपर रहता है वो क्या करता है, जनरल गैस लॉ को फॉलो नहीं करता है। तो इसलिए जो गैस लॉज होते हैं वो क्या होते हैं, ओनली गैसेज के लिए एप्लीकेबल होते हैं, नॉट टू वेपर। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। इसमें पूछा गया है according to Dalton's law the total pressure of mixture of gases is equal to. Option A में दिया गया है greater of the partial pressure of all, सभी के पार्शियल प्रेशर से ज़्यादा होता है, ठीक है, जो टोटल प्रेशर होता है वो सभी के पार्शियल प्रेशर के समीशन से ज़्यादा होता है, या average of the partial pressure of all सभी के एवरेज पार्शियल प्रेशर के बराबर होता है, या ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है sum of the partial pressure of all सभी के पार्शियल प्रेशर के समीशन के बराबर होता है, या sum of the partial pressure of all divided by average molecular weight या इसके बराबर होता है, या एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होता है। तो ये पूछा गया है डाल्टन लॉ के बारे में। तो देखते हैं गाइस डाल्टन लॉ क्या होता है। डाल्टन लॉ क्या होता है, Dalton law of partial pressure state that the total pressure of a mixture of gases is the sum of the partial pressure of its component gases. ठीक है, जो जो कंपोनेंट गैसेज है उनके पार्शियल प्रेशर के समीशन के बराबर होता है जो टोटल प्रेशर होता है। तो टोटल प्रेशर पी ले लिया हमने, यहाँ पे अपन इस तरीके से ले सकते हैं, ये कंटेनर एक है, इसमें ऑक्सीजन है, ये कंटेनर टू है, ठीक है, इसमें नाइट्रोजन है, तो इसका पार्शियल प्रेशर ये P1 हो गया या 159 mm ऑफ Hg दिया गया है, और इसका partial pressure 593 mm of Hg ले लिया है नाइट्रोजन का, ठीक है। तो इन दोनों में ये हमारा क्या है हो गया, मेन कंटेनर हो गया। अगर इसके अंदर एक ही गैस है तो इसका पार्शियल प्रेशर एक ही रहेगा, और इसका इसके अंदर एक ही गैस है, अगर इन दोनों को मिक्स कर दिया जाए यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है, तो ऑक्सीजन प्लस नाइट्रोजन है इस कंटेनर के अंदर, तो इसका जो टोटल प्रेशर होगा वो कितना होगा हमारा, इन दोनों के पार्शियल प्रेशर के समीशन के बराबर, मतलब ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर प्लस में नाइट्रोजन का पार्शियल प्रेशर। तो यहाँ पे टोटल प्रेशर क्या हो जाएगा, गैस वन का पार्शियल प्रेशर प्लस में partial pressure of gas two plus में partial pressure of gas three, इस तरीके से रहता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, sum of the partial pressure of all, option number C हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14। इसमें पूछा गया है which of the following can be regarded as gas so that gas laws could be applicable within the commonly. तो इनमें से कौन-कौन सी गैसेज हैं जिनके लिए गैस लॉ एप्लीकेबल होता है, ठीक है गाइस। तो देखते हैं कौन-कौन सी गैसेज हैं जो gas law is applicable for gases like oxygen, nitrogen, hydrogen and air. इन सभी गैसेज के लिए गैस लॉ एप्लीकेबल होते हैं। These gases are not polarised, ये जो गैसेज होती हैं पोलराइज्ड नहीं होती हैं और इनका जो वॉल्यूम होता है मॉलिक्यूल्स का वो नेग्लिजिबल होता है as compare to volume of the container. Container के वॉल्यूम के कंपैरिजन में इनका जो वॉल्यूम होता है गैसेज का वो क्या होता है, नेग्लिजिबल होता है, ठीक है। एंड इसीलिए इनमें जो इंटरमोलिकुलर फोर्स होता है, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो क्या होता है, बहुत कम होता है ये जो गैसेज हैं हमारी इनमें, ठीक है गाइस। तो इसलिए इसका आंसर क्या है हमारा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, oxygen, nitrogen, hydrogen and air, option number D. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। इसमें पूछा गया है the unit of pressure in SI units, जो प्रेशर की यूनिट होती है एसआई में कौन सी होती है वो पूछा गया है गाइस। तो देखते हैं, ये तो अपन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल वाले लेक्चर्स में। For pressure SI system basic unit is pascal. Basic unit क्या होती है हमारी, पास्कल होती है। पास्कल को अपन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर के रूप में भी लिख सकते हैं। तो pascal equal to newton per metre square या kilogram per metre second square, ठीक है। Pascal is very small pressure unit. The standard atmospheric pressure is कितना, जो स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो कितना होता है, 101.325 किलो पास्कल एब्सोल्यूट, ठीक है। पास्कल हमारी क्या है, सबसे स्मॉल यूनिट है। जो यूनिट बार जो यूनिट होती है वो किस पर बेस्ड होती है, मैट्रिक सिस्टम पर बेस्ड होती है, but not part of the SI system. ये एसआई सिस्टम का पार्ट नहीं होती। वन बार इक्वल टू होता है ten to the power five pascal, ठीक है गाइस। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, क्वेश्चन नंबर 15 का हो जाएगा option number C. So thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और subscribe करें। Thank you.